ओम सभी को सादर नमस्ते। कोई कह रहा था कि परमात्मा की भक्ति क्यों करें, जबकि देखा जाता है कि जो परमात्मा के भक्त हैं उनके भी जीवन में बहुत कष्ट देखे जाते हैं, बहुत दुख देखे जाते हैं, उनके जीवन में भी बहुत विपरीत परिस्थितियां आती हैं। तो फिर असाधक है जो परमात्मा को जानता और मानता ही नहीं है, उसके जीवन में कष्ट आए दुख आए तो उससे तो समझ में आता है कि उसमें तो आना ही है, लेकिन जो कर रहा है उसके में भी आते हैं, फिर भक्ति से लाभ क्या हुआ? तो ऐसा है, मूल बात है कि जो प्रभु भक्त है उसके भी जीवन में विपरीत परिस्थितियां आएंगी ही, क्योंकि उसमें परमात्मा का कोई हस्तक्षेप नहीं है। ऐसा नहीं है कि सूर्य चमक रहा है तो परमात्मा कह दे कि देख मेरे जो भक्त हैं उस पर गर्मी का प्रभाव कम छोड़ना, ऐसा नहीं है। सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास, घर में रोग आना, अपने शरीर में रोग आना, व्यापार में हानि, लाभ, मृत्यु, जन्म, ये सबके साथ बराबर घटित होगा, उसमें कोई अंतर नहीं पड़ने वाला है। ऐसा नहीं है कि कोई असाधक है वो सड़क पर जा रहा है तो गड्ढे में गिर गया तो परमात्मा ने देखा कि ये मेरी भक्ति नहीं करता था इसीलिए गिर गया, और कोई भक्त आया तो दिख रहा है कि भक्त का भी पैर अभी उस सड़क के गड्ढे में जाने वाला है, तो उस गड्ढे में जाने से पहले क्यों ना मैं दो तसले डंबर उस गड्ढे में भर दूं और वो सड़क एकदम चिकनी कर दूं तो मेरा भक्त गिरेगा नहीं। तो ऐसा नहीं है, वो भी गिरेगा और भक्त भी गिरेगा। हो सकता है भक्त और जोर से गिर जाए और उसके सारे दांत टूट जाएं। इसमें परमात्मा का कोई भी हस्तक्षेप नहीं है, ऐसा नहीं करता है परमात्मा। मूल प्रक्रिया क्या होती है दुख में और कष्ट में? जो असाधक है उसके जीवन में कष्ट तो आ रहे हैं, विपरीत परिस्थितियां आ रही हैं, किंतु उन विपरीत परिस्थितियों को वो दुख के रूप में परिवर्तित कर लेता है और उसमें कल्पना करता जाता है, अत्यधिक दुखी होता रहता है। जबकि साधक के साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। विपरीत परिस्थितियों में कष्ट तो आते हैं, लेकिन उस कष्ट को वो दुख नहीं समझता है। ठीक है, परिस्थितियां आ रही हैं, जो भी कष्ट हैं उनसे लड़ेंगे। सुख और दुख चित्त की स्थिति है, शरीर की नहीं। तो बाह्य प्रक्रियाएं तो सबके साथ बराबर होंगी, किंतु अंत में जाकर के साधक होगा वो उनसे कम प्रभावित होगा। अब कोई व्यक्ति, मान लीजिए कि कोई एक सड़क से कोई व्यक्ति जा रहा है तो ब्रेकर है तो उस पर उसको झटका लगेगा ही लगेगा। तो असाधक है ना, उसे समझिए कि वो ट्रैक्टर से जाता है और ट्रैक्टर से जाओगे, स्पीड में निकलोगे, गति से निकलोगे तो ब्रेकर पर बहुत ऊपर नीचे होना पड़ेगा और चोट भी आ सकती है। लेकिन जो परमात्मा की भक्ति करता है उसके अंदर वो शक्ति आ जाती है, तो शक्ति की BMW आ जाती है, फॉर्च्यूनर आ जाती है। तो ब्रेकर तो आएगा, वो सबके लिए आएगा, लेकिन वो कब निकल जाएगी अपनी गाड़ी, क्योंकि उसमें सस्पेंशन बहुत हाई फाई होते हैं, नीचे से ब्रेकर कब निकल गया पता ही नहीं चलेगा। तो भक्ति वो चीज़ देती है हमें। ब्रेकर सबके लिए समान है, किंतु एक के जीवन में वो ब्रेकर कब निकल गया पता नहीं चलेगा, उसको कोई अनुभव नहीं होगा। ठीक है, हुआ हो गया, वो सब गाड़ी ने अपने ऊपर ले लिया। तो वो भक्ति में, ज्ञान में वो शक्ति है। इसीलिए ऐसा तो सबके साथ ही होगा, वो सड़क सबके लिए बराबर है। तो जो असाधक होते हैं वो छोटी-छोटी बात में दुख पाते हैं, साधक उस बात को लेकर के उतना दुखी नहीं होता है। तो परमात्मा ऐसे हमारी कोई रक्षा नहीं करने वाला है।
आपने सुना होगा कि आद्य शंकराचार्य जी ब्रह्म की उपासना करते थे, फिर भी उनके शरीर के साथ क्या हुआ आपको पता है, अंतिम समय में उनकी मृत्यु कैसे हुई। महर्षि दयानंद सरस्वती जी के साथ क्या हुआ, अंतिम समय में शरीर उनका पूरा सड़ गया था, फफोले पड़ गए थे उनके शरीर में, तो उनकी भी मृत्यु बहुत बुरे तरीके से हुई। और महर्षि पाणिनि को तो सिंह ने कच्चा ही चबा लिया था। तो ऋषियों महर्षियों के साथ, उपासकों के साथ, आचार्यों के साथ ये सब कुछ घटित हुआ है इतिहास में, किंतु उनकी मृत्यु में और असाधक की मृत्यु में अंतर होता है। महर्षि दयानंद की मृत्यु हुई तब वो विचलित नहीं हुए। तो कोई भी साधक मृत्यु को तो नहीं रोक सकता, किंतु मृत्यु का दुख है वो उससे बच सकता है। ये साधना का फल होता है, भक्ति का फल होता है। मृत्यु आ रही है तब भी महर्षि मुस्कुरा रहे हैं, कह रहे हैं कि जो भी है परमात्मा तूने जो भी किया सब ठीक ही है, तो कोई दुख नहीं हुआ। बाकी के जो असाधक होंगे वो मृत्यु को देख के उनका क्या हाल होता है आप जानते ही हैं। तो ये भक्ति का प्रताप होता है। तो साधक के जीवन में जो भी विपरीत परिस्थितियां आती हैं वो विपरीत परिस्थितियां ही रहती हैं, वो दुख के रूप में परिवर्तित नहीं होती हैं। असाधक हर छोटी छोटी बात पर कल्पना करता है। तो जो परमात्मा की शरण में है उसी की भक्ति करते हैं, वो दुखी नहीं होते। वो सोचते हैं किस बात की चिंता, अपना बाप सबसे बड़ा है, वो सब देख लेगा। सब बापों का वो बाप है, सब पिताओं का पिता है, गुरुओं का भी गुरु है ईश्वर, और उसी की शरण में जो रहता है वो भक्त होता है। और भक्त को फिर संसार से ऐसा कोई दुख नहीं मिलता है। यदि ऐसा हो कि भक्ति से कोई दुख विपरीत परिस्थिति ना आए तब तो मोक्ष मान लीजिए ना कि मोक्ष हो गया, किंतु हो नहीं सकता। संसार में रहते हुए कष्ट आएंगे ही और सबको आएंगे।